धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। सतगुरु जी की प्यारी साध संगत जी 23 सितंबर 2023 को डेरा सच्चा सौदा मुख्यालय में आयोजित कार्यक्रम में कथित तौर पर डेरा प्रमुख परम पूजनीय संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह इंसा जी द्वारा सुनारिया जेल से लिखी गई कथित सत्रहवीं चिट्ठी पढ़कर सुनाई गई है। बता दें कि यह चिट्ठी भी पहली सोलह चिट्ठियों की तरह फर्जी है और इसके पुख्ता सबूत आपके सामने रखे जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि जैसा आपको कई बार बताया गया है कि बरनावा उत्तर प्रदेश में पैरोल पर आने वाले जिस व्यक्ति को कुछ डेरा अनुयायी व दुनिया डेरा सच्चा सौदा प्रमुख समझ रही है, वह दरअसल में कोई बहरूपिया है जिसे भाजपा सरकार व डेरा सच्चा सौदा की प्रबंधक समिति ने अपने फायदे के लिए तैयार किया है। इससे संबंधित कई पुख्ता सबूत सामने आ चुके हैं, जिसके बाद लगभग 80 फीसदी डेरा समर्थकों ने डेरा प्रबंधन की पैसा लूटने की नीतियों, आपराधिक गतिविधियों व नापाक मंसूबों को जानकर डेरा से दूरी बना ली है। हालाँकि इस संबंध में सभी सबूत चंडीगढ़ उच्च न्यायालय व सुप्रीम कोर्ट में दिए गए हैं, लेकिन हजारों करोड़ के इस खेल में कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, इसे समझना शायद अब मुश्किल नहीं है। चिट्ठी में 22 सितंबर 1990 के दिन तत्कालीन डेरा मुख्यालय शाह मस्ताना जी धाम के तेरावास में परमपिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज व हजूर महाराज जी के पिता पूजनीय सरदार मग्गर सिंह जी के बीच हुआ कथित संवाद दिखाया गया है। इस संवाद के बाद 23 सितंबर 1990 के दिन डेरा अनुयायियों के समक्ष हुआ संवाद भी लिखा गया है। जब हमने इस संवाद की पड़ताल की तो चिट्ठी में लिखे गए यह दोनों संवाद पूर्णतः झूठे पाए गए। उन्नीस सौ बानवे में डेरा से प्रकाशित हुए ज्ञानी प्रीतम सिंह द्वारा रचित मेरे सतगुर का सफरनामा नामक ग्रंथ में इसी संवाद की वास्तविकता लिखी हुई है, जिसके अनुसार वास्तविक संवाद शाह सतनाम सिंह जी व हजूर महाराज जी के पूजनीय माता नसीब कौर जी के बीच हुआ था, ना कि उनके पिता से हुआ था। ठीक यही संवाद डेरा से प्रकाशित शाह सतनाम सिंह जी महाराज के जीवन पर आधारित ग्रंथ रूहानियत के सच्चे रहबर भाग दो में भी लिखा गया है। इसके अतिरिक्त कहीं भी 22 व 23 सितंबर के दिन शाह सतनाम सिंह जी व मौजूदा डेरा प्रमुख के बीच हुए किसी संवाद का जिक्र नहीं आता है। चिट्ठी में लिखी बात और ग्रंथों में दर्ज बात को आप अपनी स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं तथा डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हैं। माना जा रहा है कि डेरा प्रबंधकों के काले कारनामों की वजह से डेरा से दूर हो रहे समर्थकों को वापस लाने के लिए या उनसे पैसा ऐंठने के लिए यह फर्जी चिट्ठियां लिखी जाती हैं, जबकि ऐसे कई साक्ष्य सामने आए हैं जो यह सिद्ध करते हैं कि डेरा प्रमुख सुनारिया जेल में ही नहीं है और उनकी जगह पिछले छह साल से कोई बहरूपिया ही अलग-अलग अदालतों में भी जेल से पेश किया जाता है। साध संगत जी, फिल्मों में, टेलीविजन में एक ही कलाकार के कई चेहरे आम देखे जाते हैं। वो उसमें यह पहचानना मुश्किल होता है कि असली कौन है और नकली कौन। इसी प्रकार हजूर महाराज जी जैसे दिखने व बोलने वाले बहरूपिये बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए इस घिनौने षड्यंत्र से बचें और सच को पहचानें। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।